Audio Jungle.
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त संदीप और स्वागत है आपको मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं javalanguage पर। दोस्तों, इससे पहले वाली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि जावा का फर्स्ट प्रोग्राम किस तरह से बनाया जाता है और उसमें क्या-क्या कंसेप्ट यूज़ होते हैं। तो यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो को आप जरूर देख लें। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम देखने वाले हैं कि जावा के अंदर टोकन क्या होते हैं, टोकन का क्या कंसेप्ट होता है, कितने प्रकार के टोकन जावा में हमको यूज करना रहता है। तो देखिए, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन समझते हैं। Java tokens are the smallest individual building blocks और smallest unit of program. Means यदि हम जावा के अंदर कोई भी प्रोग्राम बनाते हैं या किसी भी लैंग्वेज के अंदर यदि हम प्रोग्राम बना रहे हैं तो प्रोग्राम में क्या होता है, कलेक्शन ऑफ स्टेटमेंट्स होता है। ठीक है, यदि स्टेटमेंट का कलेक्शन हम कर रहे हैं और स्टेटमेंट को सीक्वेंस में लिख रहे हैं तो इन स्टेटमेंट का कलेक्शन क्या कहलाता है, प्रोग्राम कहलाता है। अब ये जो स्टेटमेंट लिखते हैं हम, तो स्टेटमेंट जब हम लिखते हैं तो स्टेटमेंट में जो भी हम यहाँ पे लिख रहे हैं वो सारी चीज़ें क्या होती है, टोकन होती है। ठीक है, अब टोकन यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरी में हम डिवाइड करते हैं कि टोकन कितनी कैटेगरी में होते हैं, उनका कलेक्शन ही क्या होता है, स्टेटमेंट होता है, और फिर स्टेटमेंट भी क्या बनते हैं, हमारे प्रोग्राम बनते हैं। ठीक है, इसलिए टोकन को क्या कहा जाता है, बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक कहा जाता है। किसके लिए, प्रोग्राम के लिए। ठीक है, तो यदि आपको प्रोग्राम बनाना है तो प्रोग्राम के अंदर क्या लिखेंगे हम, स्टेटमेंट लिखेंगे, और स्टेटमेंट लिखने के लिए हमको क्या यूज करना रहता है, टोकन का यूज करना रहता है। ठीक है, तो टोकन क्या है हमारे पास, इंडिविजुअल बिल्डिंग ब्लॉक है, या फिर हम यूं कहें कि किसी भी प्रोग्राम के लिए सबसे जो स्मॉलेस्ट यूनिट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, टोकन बोलते हैं। ठीक, it is used by the Java compiler for constructing expressions and statement. ठीक है, तो टोकन का यूज क्यों किया जाएगा, टोकन का यूज किया जाएगा जावा के कंपाइलर के द्वारा कंस्ट्रक्टिंग एक्सप्रेशन एंड स्टेटमेंट। ठीक है, जब भी हम जावा प्रोग्राम के अंदर स्टेटमेंट लिखेंगे या फिर कोई एक्सप्रेशन यदि हम लिखते हैं तो वहां पे इनको कंस्ट्रक्ट करने के लिए किसका यूज किया जाएगा, टोकन का यूज किया जाएगा। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्या है, Java program is collection different types of tokens, comments and white spaces. Means जब हम जावा प्रोग्राम बनाएंगे तो जावा प्रोग्राम में किस किस चीजों का कलेक्शन करेंगे हम, सबसे पहले तो हम टोकन पे बात करेंगे कि टोकन आता है उसमें, इसके अलावा कमेंट्स का हम यूज कर सकते हैं और यहाँ पे व्हाइट स्पेसेस का हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो जावा प्रोग्राम के अंदर हम तीन चीजों का यूज करते हैं, जिसमें सबसे आईएमपी क्या है हमारे पास, टोकन है। ठीक है, तो दोस्तों अब आगे देखते हैं कि जावा कितने प्रकार के टोकन्स को सपोर्ट करता है। तब हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि Java support five types of tokens. कितने टोकन के बारे में बात करेंगे हम यहाँ पे, पांच टोकन के बारे में बात करेंगे। कौन कौन से टोकन होंगे यहाँ पे, फर्स्ट जो हम सबसे पहले बात करेंगे वो है कीवर्ड। सेकंड हम बात करेंगे आइडेंटिफायर के बारे में।
थर्ड हम बात करेंगे लिटरल्स के बारे में। फोर्थ है हमारे पास ऑपरेटर्स और फिफ्थ टोकन है हमारे पास सेपरेटर्स। ओके, वैसे हम टोकन के बारे में जब सी लैंग्वेज हमने डिस्कस किया था, सी लैंग्वेज में भी हमने डिस्कस किया है टोकन के बारे में, तो डेफिनेशन तो वही है, लेकिन जावा के पॉइंट ऑफ व्यू से अब हम इनके जो अंदर के टोकन्स है जैसे कि कीवर्ड है, आइडेंटिफायर्स है, लिटरल्स है, ऑपरेटर्स है, सेपरेटर्स है, इन पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जावा के कीवर्ड्स के बारे में। अब दोस्तों ये तो होगी टोकन के बारे में बात। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि जावा प्रोग्राम के अंदर किस किस का कलेक्शन करते हैं, डिफरेंट टाइप के टोकन का कलेक्शन करते हैं। इसके अलावा क्या यूज कर सकते हैं, कमेंट्स यूज कर सकते हैं और व्हाइट स्पेस का हम यूज करते हैं, ठीक है। तो टोकन्स तो जो पांच प्रकार के हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब इसके अलावा हम बात करते हैं कमेंट के ऊपर, ठीक है। तो कमेंट एक्चुअल में क्या होता है, कमेंट होता है हमारे पास non executable statement, non executable statement. इसका मतलब होता है कि कंपाइलर इनको चेक नहीं करता है कि इनमें क्या लिखा हुआ है, ठीक है। That means ये सिर्फ यूजर के लिए होते हैं, किसी इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करने के लिए। तो यदि आप प्रोग्राम बना रहे हैं, प्रोग्राम में अगर आप डॉक्यूमेंट सेक्शन लिख रहे हैं, डॉक्यूमेंट सेक्शन का मतलब होता है प्रोग्राम के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना कि किस चीज़ का प्रोग्राम है, किसने बनाया है, या कोई कंसेप्ट वहाँ पे अगर आपको डिस्क्राइब करना है तो आप क्या यूज़ करते हो, डॉक्यूमेंट सेक्शन का यूज़ करते हो। तब वहाँ पे आप किसका यूज़ करते हो, कमेंट का यूज़ करते हो। या फिर बीच में कहीं कोई वेरिएबल आपने लिया है, प्रोग्राम आप कर रहे हैं, कोई मेथड आपने ली है और उसके बारे में कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देनी है, तो आप किसमें दोगे, कमेंट में दोगे, ठीक है। अब कमेंट के यहाँ पे दो टाइप हो जाते हैं। पहला यहाँ पे होता है सिंगल लाइन कमेंट, ठीक है। अब सिंगल लाइन कमेंट के लिए आप इस तरह का सिंबल का यूज करते हो, मीन्स जिस स्टेटमेंट को या फिर जिस सेंटेंस को आप कमेंट बनाना चाहते हो तो उसको कहाँ से स्टार्ट करोगे, आप इस सिंबल से स्टार्ट करोगे और इसके आगे आप जो भी लिखोगे वो क्या कहलाएगा, कमेंट कहलाएगा। और इसको कंपाइलर एग्जीक्यूट नहीं करता, मीन्स इसको चेक नहीं करता कि इसमें आपने क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप कुछ भी लिखते हैं उसमें एरर भी हो सकती है, ग्रामेटिकल मिस्टेक भी हो सकती है, लेकिन उसको कंपाइलर चेक नहीं करता, उसमें कोई भी एरर नहीं निकालेगा, क्योंकि ये जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन, ठीक है। इससे कंपाइलर इसको एग्जीक्यूट नहीं करता है। तो ये क्या होता है, सिंगल लाइन कमेंट होता है। तो आप इस तरह का सिंबल यूज करेंगे यहाँ पे, ओके। सेकेंड जो टाइप होता है वो है multi line comment. Multi line comment का मीनिंग ये है कि यदि आप यहाँ पे कोई स्टेटमेंट को कमेंट बना रहे हैं, किसी इन्फॉर्मेशन को कमेंट बना रहे हैं और वो एक लाइन में कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, तब आप लाइन चेंज करके नेक्स्ट लाइन में आओगे। उस केस में आपको क्या यूज करना है, मल्टी लाइन कमेंट यूज करना है। तो इसके लिए क्या रहेगा, ये वाला सिंबल, देन यहाँ पे एस्ट्रिक का सिंबल, और जो भी आप स्टेटमेंट लिख रहे हो वहाँ पे यहाँ पे इस तरह आप लाइन चेंज करके लिख सकते हो। लेकिन जब आप इसको क्लोज करोगे, क्योंकि यहाँ पे अब लाइन चेंज कर चुके हैं तो यहाँ पे इसको आपको क्लोज भी करना रहेगा। सिंगल लाइन सिर्फ ओपन होता है और मल्टी लाइन को आपको ओपन भी करना है, साथ में फिर क्लोज भी करना है। तो जिस तरह का सिंबल यहाँ पे यूज किया है इसका रिवर्स ऑर्डर आपको लास्ट में यूज करना है।
ठीक है, तो ये कहलाता है आपका मल्टी लाइन कमेंट और ये है आपकी सिंगल लाइन कमेंट। इसके अलावा और क्या है यहाँ पे, वाइट स्पेसेस हैं। वाइट स्पेसेस का मतलब होता है कि जो भी आप स्पेस देते हो, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे दो वर्ड्स लिखे हुए हैं, उसके बीच में स्पेस दिया है तो ये भी स्पेस कहलाता है। यदि आप लाइन चेंज कर रहे हो तब भी एक स्पेस यहाँ पे जनरेट होता है, उसको हम बोलते हैं न्यू लाइन स्पेस या फिर हॉरिजॉन्टल स्पेस या वर्टिकल स्पेस। ये सब चीजें किसमें आती है, व्हाइट स्पेस में आती है। ठीक है, तो जावा प्रोग्राम में हम तीन चीजों का कलेक्शन कर रहे हैं, डिफरेंट टाइप के टोकन का कलेक्शन कर रहे हैं, इसके अलावा कमेंट्स हो सकता है या व्हाइट स्पेसेस का कलेक्शन भी आप करते हो। ठीक है, ओके फ्रेंड, तो ये था आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे टोकन्स के टाइप, जिसमें सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे किसके ऊपर, जावा के कीवर्ड्स के ऊपर। ओके, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.